आज का वीडियो बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है पुछी टॉपिक आज मैं सेलेट किया है इंड पोजिशन और प्रपोजिशन यह आपको सायद ही कहीं पर यह वीडियो मिले देखने के लिए बहुत सारी बॉक्स आप पढ़ोगे इस्टडी करोगे तो आपको काफिया कंफिजन हो जाता है कि किसी भी सेंटेंस के लाश्ट में प्रपोजिशन कव आता है तो जो भी मुझे मिला है जो भी मैंने स्टेडी किया है जो भी मैंने रूल्स अभी तक बनाए हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ बाबस नो जो भी कुछ नई बने गो भी बता आपको तो हम लोग आज हैं सेंटेंस के लाश्य प्रेपोजिशन आखे कव आती है तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इसको जरूर देखिए पूरा तो देखिए कव कव आती है जब भी आप जानना चाहते हो दा अबजेक्ट नेम जब भी आप किसी सेंटेंस में अबजेट का नाम को पता करना हो कि वहां पर अबजेट कौन है चाहिए विक्ति हो या वस्तु हो कोई दिक्कत नहीं है तो उस आपजेट की जगे पर हम लोग यूज करते हैं प्रेपोजेट का आंसर होता है यानि कि पूछ जाता है उस वह वर्ड से कैसे समझेए वाट इस दा टेवल मेड ओफ यह टेवल किस चीज की बनी होई है उस चीज का नाम बताओ उस वस्तु का उस थिंग का नाम बताओ नाम पूछा clear किस ने पूछा what ने पूछा अगर आप यहां पर लगा दो एम लगा दो वोज लगा दो वर लगा दो तो यहां पर प्रपूरिशन वाला कोई लॉजिक नहीं मनेगा प्रपूरिशन सेंटेंस के लाश्ट में अगर आना है और अब्जेट का क्या सी वेक्ति वस्तू का नाम जानना है तो सेंटेंस से स्टार्टिंग में डेवले चुवड का आना ज़रूरी होता है डेवले चुवड का मतलता है what से सुरू होना सारे सब्द यसे what where when और ऐस सुरू होने वाले how how long how far how often यह सारे सब्द with whom are you teaching तुम किस के साथ पढ़ा रही हो तो देखिए यहाँ पर विद जुमें सेंटेंस के स्टार्टिंग में आ गया लेकिन अगर मैं बोलू कि whom are you teaching with तुम किस के साथ पढ़ा रहे हो तुम यह with यह बता रहा है और यहां पर यह धौनों जोग यह पूछ रहे है कि तुम किस के साथ पढ़ा थो उस विक्तिक का नाम बता हो इसी कौन सी चीज जिससे दही बनता है उसका नाम बताईए तो यहां पर प्रपॉजिशन फ्रॉम नहीं लगाओगी तो इसका मतल़ यहां पर नॉनसेंस हो जाएगा यानि कोई सेंस नहीं निकलेगा फ्रॉम यह बता रहा है कि मुझे उस वस्तू का नाम बता दो तो जब किसी विक्ती वस्तू का नाम जानना ऊओ सेंस की स्टांट में ड़िए लगाया हो तो लास्ट में प्रपॉजिशन आएगा अगर हम बात करें proportion की तो proportion कभी कभी sentence की last में आती लेकिन वहाँ पर proportion नहीं एड़व होती है जैसे की he has not come since वह अभी तक नहीं आया इस since का मतलब यहाँ पर yet है अब logic में समझेए एक मैंने आपको proportion conjunction और एड़वर के वीचे difference बताया था वही वाला rule यहाँ पर यह है तो यहाँ पर अगर आप उस बीटों नहीं देखों उसको पहले देखिए उसको समझेए फिर यह जाता समझ में आएगा तो since यहाँ पर प्रपोजिशन नहीं बलकि यहाँ पर यह एड़वर है confusion हो जाता है he is in where अंदर है इनकी जग हम inside भी कर सकते हैं inside तो overall यहाँ पर यह पर प्रपोजिशन जो दिखाए दे रहे हैं यह प्रपोजिशन नहीं है यह एड़वर है क्योंकि इस थान के बारे हम बात कर रहा है यह यहाँ पर एड़वर कर रहा है the class is over class समाफ्त हो चुकी है class कैसी है, समाफ्त हो चुकी है तो यहाँ पर over रहुशन नहीं है वो एड़वर है यह प्रपोजिशन और यह प्रपोजिशन तब होती जब इसके बात कोई न कोई अब्जेट होता तब यह प्रपोजिशन बनती अदरबाइस यह रही है हमारी adverb whenever relative pronounce WH word कहने मतला भी जब भी sentence के बीचे WH word आए तो इनके बीच में आने की बज़े से इनकी ठीक पहले हमारे WH word की ठीक पहले preposition आता है जैसे कि this is the hotel यह वही hotel है आप whose बोल दो या फिर of which बोल दो अगर देखिए विच आए आप रहे तो whose के अंदर देखिए whose is equal to whose is equal to of which किसका किसकी किसकी जिसका जिसकी जिसकी इन सभी का sense जब वो of which भी निकालता है तो होस के अंदर तो off है तो यहां पर कोई problem नहीं अगर मैंने यह विच लगाया तो इसके पहले मैं off लगाँगा off को last में नहीं लगाना है एक और समझे यह वही आदमी है with whom I work जिसके साथ में मैं काम करता हूँ तो विद आगे यहां पर अगर मैं प्रपूसर को last में ले जाओं तो नहीं आएगा अभी नहीं आएगा डबले जोड बीच में आएगा तो प्रपूसर लाष्ट में नहीं उसके ठीक पहले पहुंसता है तो अगर मैं यहीं पर इन डबले च वर्ट की जगे पर that का यूज करने लगूं तो प्रपूसर सेंटर्स के last में जाएगा कैसी this is the page यह वही पेज है that he was referring to जिसको वह बता रहा था तो देखिए that आगया बीच में तो यहां पर two last में पहुंचेगा अगर डबले जोड बीच में तो विद यानि की प्रपूसर पहले आएगा और that अगर आया यह ध्यान दीजिए कि यहां पर that बीच में आगया दो sentence आपन जोड़ा तो यहां पर that जो प्रपूसर को last भेज देता है तो प्रपूसर यहां पर इस तरह से आएगा यह refer का to है जो that की वज़े से last में आया है और यह search का for है जो यहां पर sentence के last में आया है suppose कि आपका मन यहा पर विच का लगाने का है suppose कि आपका मन डवले शवर लगाने का यहां पर है देठकी जगे पर तो अगर आपने विच यहां पर लगा दिया है तो यह पर यह तो पहले आपने विच लगा दिया तो for जो विच के पहले पहुँच जाएगा अब sentence हमाना correct हो जागा ऐसे अग लगा हो तो जाएगा पीछे अगर हम बात करने के रिलेटिव प्रोनौस अगर हम सेंटेंस से हटाई दें भी से गाइब ही कर दें तो क्या होगा जैसे की दिस इस दा मैं आई वर्क विद यह वही आदमी जिसके साथ में काम करता हूं आप ध्यान से देखो यहां पर दिस दम अगर है तो प्रपूशन फिर लाष्ट में ही जाती है चेक किजिए एग्जाम्पल को यह वाला यह वाला देखिए दिस दा मैं आई वर्क तो विद हूम को अटा दी तो विद जो पीछे पहुंच जाएगा तो फिर अगला देखते हैं दिस दा पेज ही वोज रेफरेंट में अगर सेंटेंस में अगर सेंटेंस में अपने पास कोई ऑब्जेट है और इसी ऑब्जेट से लेटेट कोई अपना एक इंफिनिटेव है मतला टू प्लस वीवन है तो अपना प्रेपोजिशन है वह इस ऑब्जेट के सेंटेंस के पीछे जाएगी कैसे जाती है देखि यह subject है मेरा, यह मेरा verb है, यह मेरा object है, इस object के according यहाँ पर एक infinitive आया, बैठ से क्या किया जाता, खेला जाता, तो यह infinitive किसके हिसाब से आईए, इसके हिसाब से, अब इसी के हिसाब से यहाँ पर एक आएगी proposition, यह याद कर लिए, तो अगर इस sentence को मैं ऐसे घुमा करके जाएगा पीछे, एक और example से देखिए, I read a book, तो read मेरा एक काम है, और book मेरा हो गया object, तो यह I subject, यह वर्व, और यह मेरा object, इसके हिसाब से मैंने 2 प्लस V1 पीछे जोड़ा, infinitive, तो इस book के according, एक proposition यहाँ पर लाश्ट में जाएगी, by, clear, फिसे मैं कहता हूँ, I sit on a chair, मैं chair पर बैठता हूँ, तो I subject है, मेरा work है, यह chair मेरा object है, इस object के हिसाब से, एक मैंने infinitive यहाँ पर यूज़ कर दी, तो इस chair के according यहाँ पर on आएगा, क्यों आएगा, देखिए, यहाँ पर on रखा हुआ था, तो और यहाँ पर देखिए, by कैसा है, यहाँ यहाँ पर sense के हिसा है, कब पहुंचता है, कैसे से पहुंचता है, वहने सारी वाते आपको बता दी, उमीद करते हो, आपको बीड़ी जरूर पसंद आया होगा, और बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, कोई query हो, Facebook, Instagram पर पूछ लेना, बातचीत करने तो यहाँ पर कर सकते हैं, ब बाकी अब लोग comment जरूर करना,